हेलो, वेलकम है, नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ONLY SUCCESS में। आज हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में Forest Survey Report जो 2021 की जो रिलीज़ हुई है, हालांकि उसको रिलीज़ हुए समय हो गया काफ़ी, 3 से 4 महीने हो चुके हैं उसको आए हुए। पर आज मेरा ये वीडियो बनाने का मेन मकसद सिर्फ इतना ही था कि अभी बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं अगले 2 से ढाई तीन महीने में, तो सारे आप चाहे जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप बिहार पीसीएस का आपका एग्ज़ाम हो, चाहे UPPCS का हो या UPSC का एग्ज़ाम हो, या आप किसी भी एक्स वाई जेड आप रेलवे, BANKING, ट्रिपल एस सी, आप किसी की भी तैयारी कर रहे हो, टीचिंग से रिलेटेड अगर आप तैयारी कर रहे हो, चाहे जो भी है, तो इसमें से Forest Survey Report जब भी आती है तो ये मान के चलिए इसमें से 2 से 3 क्वेश्चन आपके रहते ही रहते हैं, तो आपका ये टॉपिक तैयार होना चाहिए। ये current affairs के अंडर में आता है या एनवायरनमेंट के अंडर में। तो जितने भी नए साथी पहली बार जुड़ रहे हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करिए, शेयर कर लिया करिए, जिससे कि आपको नए जब भी वीडियोस आते हैं वो आपको टाइमली मिल जाएं। और दूसरी बात यह है कि वीडियोस कभी-कभी थोड़ा लेट भी हो जाते हैं, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप लोग प्लीज़ telegram channel से भी जुड़ जाइए, क्योंकि कभी-कभी बहुत से टॉपिक पे वीडियोस बनाना पॉसिबल नहीं होता। वीडियोस खाली जो रिलेवेंट टॉपिक्स होते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उस पर ही बनाता हूँ मैं, पर उससे ज़्यादा मैक्सिमम जो चीज़ें इन्फॉर्मेटिव होती हैं, जीएस से रिलेटेड है, daily current affairs है, वो telegram channel पे ही शेयर होती हैं। तो आप लोग प्लीज़ telegram channel से जुड़ जाइए वहाँ पे, और आप लोग यकीन मानिए आपकी तैयारी दिन पे दिन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो उसका लिंक मैंने दे रखा है नीचे, आप लोग वहाँ से ज़रूर जुड़िए। वहाँ पे डे टू डे आप लोगों का प्यार मिल रहा है, डेली मेंबर्स बढ़ रहे हैं और उनको फ़ायदा भी हो रहा है। डेली वहाँ से, यहाँ तो वीडियो 10 या 5 मिनट का ही वीडियो होता है, वहाँ डेली 2 से 250 जीएस के one liner facts daily discuss होते हैं, ल्यूसेंट लेवल से लेके और आगे लेवल तक। क्विज भी होती है, current affairs भी होता है, तो ठीक है, आप लोग वहाँ से जुड़ जाइए। तो ठीक है, आज हम लोग इस forest report में बात करने वाले हैं 2021 वाली, कि बेसिकली जो दिसंबर में रिलीज़ हुई थी, इससे रिलेटेड आपका pdf बाइलिंगुअल में आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएगा। आप किसी भी मीडियम के हों, आप वीडियो पूरा देख लीजिए, आपका पूरा फैक्ट रेडी हो जाएगा। इस forest report से रिलेटेड इस वीडियो से बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाएगा। ये मतलब आप लिख के ले लीजिए, आप इसको कर लीजिए, आपका कुछ भी कोई pdf, कोई मैगजीन कुछ नहीं करना है, खाली एक पेज का pdf है, वो आप पढ़ लीजिए डाउनलोड करके। इसके बाद एक भी क्वेश्चन नहीं जाना है, बस ख़त्म। वीडियो देख लीजिए, pdf याद कर लीजिए, हो गया आपका Forest Survey Report। तो बेसिकली यही है 2021 की जो रिपोर्ट है, अब हम लोग बात कर लेते हैं इस पर कि इस रिपोर्ट में है क्या बेसिकली। हाँ, तो ये इसको हम लोग शुरू कर लेते हैं। ये pdf है उसका, ये pdf है आपका बाइलिंगुअल वाला, आपका वहाँ पे आपको टेलीग्राम पे ही मिल जाएगा। और बाकी वीडियो भी मैं पूरा बाइलिंगुअल में ही डिस्कस करने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, आपका एक बहुत ही रिलेवेंट और इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा शुरू से आखिरी तक। ये बहुत ही शॉर्ट नोट में मैंने बनाने की पूरी कोशिश की है, तो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है। तो सबसे पहले अगर हम लोग एक सारी चीज़ें अगर डिस्कस करें तो अब इसमें पहली बार डिस्कस कर लेते हैं कि इस forest report को रिलीज़ कौन करता है। तो रिलीज़ करते हैं Union Ministry of Environment Forest and Climate Change, M O E F C C report ये रिलीज़ करते हैं।
और ये रिलीज़ कितने दिनों में होती है? हर दो साल में। अच्छा खैर आगे डील किया हुआ है। तो ये बेसिकली ये मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट रिलीज़ करती है, ये हर दो साल में रिलीज़ की जाती है। इसमें जो की पॉइंट्स हैं वो डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या है। सारे सिर्फ इसमें कोई मैगजीन वैगजीन का नहीं है, बस जो इंपॉर्टेंट है वही इसमें डाला गया है। It is an assessment of forest and tree cover published every two year by the Forest Survey of India. ये बेसिकली जो फॉरेस्ट और जो ट्री कवर होता है तो उसकी फॉरेस्ट, इंडियन फॉरेस्ट और ट्री कवर को बेसिकली उसकी डेंसिटी के हिसाब से, उसका घनत्व के हिसाब से इसको डिवाइड कर दिया जाता है। तो जब भी forest report होती है तो इंडियन फॉरेस्ट कवर और ट्री कवर दोनों को अलग अलग होता है, लेकिन ओवरऑल जो डाटा होता है वो overall forest and tree cover करके ही आता है। तो ये बेसिकली हर दो साल में पब्लिश होती है। इसकी शुरुआत हुई थी 1987 में और ये जो 2021 में ये सेवनटीन्थ रिपोर्ट है फॉरेस्ट सर्वे की। इंडिया, अब इसके बाद में India is one of the few countries in the world that brings up such a survey. मतलब कि ऐसा नहीं है कि सारे देश ऐसी रिपोर्ट्स फॉरेस्ट से रिलेटेड पब्लिश करते हैं, कुछ ही ऐसे देश हैं जिसमें से इंडिया है जो Forest Survey report हर दो साल में पब्लिश करता है। इसके बाद में use for planning and formulation of policies, ये इससे काम क्या आता है? बेसिकली अगर फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है, अगर उसके लिए क्या होता है कि फॉरेस्ट कवर हमारा कितना है, ग्रीनरी कितनी है, कार्बन डेटिंग क्या है, कार्बन फुटप्रिंट कितना है, तो बेसिकली गवर्नमेंट को पॉलिसीज़ बनाने के लिए Forest Survey report काम आती है। अब इस फॉरेस्ट को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, very dense forest, moderately dense forest. ये मतलब डेंस फॉरेस्ट मतलब घनत्व के हिसाब से कितना सघन वन है, ओपन फॉरेस्ट। तो जो कैनोपी डेंसिटी ओवर सत्तर परसेंट होता है वेरी डेंस फॉरेस्ट में आता है, यानी कि घनत्व उसका जो उसका जो घनापन होता है सत्तर परसेंट से जब ज़्यादा हो जाता है तो उसको वेरी डेंस फॉरेस्ट में डाल देते हैं। मध्यम वाले को चालीस से सत्तर परसेंट होता है तो मध्यम में डालते हैं, दस से चालीस वाले को ओपन फॉरेस्ट कह देते हैं। इसके बाद में अगले फीचर्स देख लेते हैं। It has for the first time assessed forest cover in tiger reserves, tiger corridors, the Gir forest which has houses the ESAT. अच्छा, अभी तक क्या होता था, जो बेसिकली टाइगर रिजर्व को उसमें शामिल नहीं किया जाता। तो अगर आपको क्वेश्चन है तो ये भी बन सकता है कि फॉर द फर्स्ट टाइम पहली बार किसको शामिल किया गया है इस रिपोर्ट में। तो टाइगर जो रिजर्व्स हैं, टाइगर कॉरिडोर्स हैं या एशियाटिक लाइन वाला, इसमें इसको शामिल पहली बार किया गया है क्योंकि बहुत बड़ा एरिया होता है। तो अभी तक उसको सर्वे से बाहर रखा जाता था, पर पहली बार इसको इसमें सर्वे में इंक्लूड किया गया है, इसके ट्री कवर या फॉरेस्ट कवर को सर्वे में। इसके बाद में The forest cover in tiger corridor has increase from, मतलब ये अगर टाइगर कॉरिडोर को इंक्लूड किया गया है तो इसका एरिया कितना बढ़ गया है ये मेंशन किया गया है। फिर इसमें क्या है कि forest cover has increase in 20 tiger reserves in 10 years and decrease in twenty thirty two tiger reserve. अब इससे देखिए, अगर आप थोड़ा सा अवेयर होकर पढ़ेंगे तो अभी कितने टाइगर रिजर्व्स हैं उसका आप आइडिया लगा सकते हैं। इसमें सारे टाइगर रिजर्व्स हैं, सारे, सारे टाइगर रिजर्व्स में से 20 में से 10 सालों में forest cover है वो बढ़ा है, और जो 32 हैं 10 सालों में 32 में कम हुआ है। तो तीस प्लस, अ, सॉरी, बीस प्लस बत्तीस बावन, तो इस समय हमारे देश में 52 टाइगर रिजर्व्स हैं करेंटली, मतलब ये रिपोर्ट दिसंबर 2021 तक की है, ठीक है। तो ये टाइगर रिजर्व्स की संख्या आप यहाँ से पता लगा सकते हैं। तो बेसिकली अब अगर पूछा जाए तो बेसिकली डायरेक्टली तो ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछ सकते हैं। अगर आप बिहार दे रहे हैं या यूपी का पीसीएस का एग्जाम है तो उसको ऐसे घुमा के टाइगर रिजर्व्स कितने हैं ये पूछ सकते हैं। और अगर एसर्शन रीजनिंग का मतलब जो कथन कारण वाले जो सवाल होते हैं उसमें से ऐसे डाल सकते हैं, पर अगर आप किसी वनडे एग्जाम को दे रहे हैं तो इस तरह के फैक्ट की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे ये देख लीजिए, Buxa West Bengal, Annamalai Tamil Nadu, Indravati reserve Chhattisgarh has shown an increase in forest cover while the highest losses have been found in Kawal Telangana, Bhadra. अच्छा, अब यहाँ पे कहाँ कम हुआ कहाँ जरूरी ये नहीं है। अब यहाँ जरूरी ये है कि जो टाइगर रिजर्व्स के जो नाम दिए हुए हैं, कौन सा टाइगर रिजर्व्स किस स्टेट में है वो है। ये सारा मैंने जो बनाया है बस आपकी एक अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाया है। अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप उसको पूरा पढ़ लीजिए, और वैसे है सारा इंपॉर्टेंट। तो अब कंवल है तेलंगाना में है, भद्रा कर्नाटका में है, वेस्ट बंगाल में सुंदरबन है, tiger reserve in Arunachal has the highest forest cover. तो ये सारा दिया हुआ है। फाइंडिंग्स ऑफ द रिपोर्ट क्या है, अब आप लोग सोच रहे होंगे इसमें डाटा वाटा इसमें जितना दिया हुआ है लगभग सारा इंपॉर्टेंट है। जो बहुत इंपॉर्टेंट मैंने उसको हाईलाइट कर दिया है, जो डार्क, अ, लेटर्स में है वो है। The forest and tree cover in the country continues to increase with an additional cover of 1540 square kilometre over the past 2 years, मतलब पिछले 15,040 स्क्वायर किलोमीटर पिछले 2 सालों में बढ़ा हुआ है। इन, अ, जो forest cover है, यहाँ पे forest cover is now 713,789 square kilometres, 21.71% of the country's geographical area and increase from 21.67। मतलब 2019 में जो कवर था वो 21.67% था, अब 2021 में बढ़ के हो गया है इक्कीस दशमलव इकहत्तर percent, twenty one point seven one percent. The tree cover, अब देखिए यही बात आ गई है कि ट्री कवर और forest cover, यहाँ ट्री कवर कितना हुआ है 721 square kilometre tree cover increase हो गया है। Tree cover is defined as all tree patches of size less than 1 hectare. ये देखिए आप ट्री कवर और जिनको भी अगर डाउट है ट्री कवर और forest cover में डिफरेंस क्या है बेसिकली, तो यहाँ मैंने इसमें मेंशन भी कर दिया। मैं कोशिश करता हूँ कि मैक्सिमम चीज़ें आपकी वीडियो देखने के बाद क्लियर हो जाएँ। अब देखिए इसमें यह है कि जो लेस देन एक हेक्टेयर से जो कम जगह होती है वो उसमें जो ट्रीज़ रहते हैं उसको ट्री कवर में ले लिया जाता है, और जो उससे ज़्यादा बड़ी जगह होती है वो forest cover में आ जाती है। तो बेसिकली यहाँ पे की वर्ड है वन हेक्टेयर, इससे कम वाली जगह ट्री कवर वाले में ले ली जाती है। Occurring outside the recorded forest area, forest area से बाहर जो एक हेक्टेयर की जगह होगी, अब जैसे कोई भी आप शहर में रह रहे हैं, अगर शहर के बाहर एक जगह है, अगर वो एक हेक्टेयर से कम है पर वहाँ पे घनी जंगल टाइप दिख रहा है, पर वो ट्री कवर में आएगा, आपका forest cover में नहीं आएगा। जब एरिया बहुत बड़ा होता है, बहुत सारे पेड़ होते हैं, तो वहाँ पे forest cover वाली डेफिनेशन लागू हो जाती है। आगे देख लेते हैं increase and decrease in the forest. अब यहाँ पे थोड़ा सा ये डाटा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम में, ये आप चाहे जो भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये आपको डाटा रटना ही पड़ेगा। In the states that have shown the highest increase in forest cover. अब इन दो, दो सालों में, भाई 2019 के बाद 2021 में अगर रिपोर्ट आई है, तो इन दो सालों में कौन-कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जिन्होंने forest cover में वृद्धि दर्ज की है, यानी कि forest cover जिनका इंक्रीज़ हुआ है। तेलंगाना में सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है 3.07%, उसके बाद आंध्रा में हुआ है 2.22% एंड उड़ीसा में 1.04%। अब नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स अगर हम लोग देख लें तो सबसे ज़्यादा अरुणाचल में इंक्रीज़ हुआ है, फिर मणिपुर में, फिर मेघालय में, फिर मिजोरम, नागालैंड। तो शुरू के आप अगर पाँच नहीं याद कर सकते हैं, मैंने पाँच यहाँ दे दिया, अगर आप कर सकते हैं तो कर लीजिए, नहीं कर सकते हैं तो कम से कम आपको तीन तो याद होने ही चाहिए। सुपर सेफ होने के लिए किसी भी एग्ज़ाम में पाँच मैंने दे दिया है आपको। Also shown loss in the forest, मतलब सॉरी मुझे लगता है कुछ गलती हो गई यहाँ पे। Five states in the north east, Arunachal Pradesh, Manipur, Meghalaya, Mizoram and Nagaland have all shown loss in the forest cover. हाँ, तो ये इसमें जो दिया हुआ है, ये आपका जो forest cover ऊपर, ये जिन्होंने वृद्धि दर्ज की है वो दिया हुआ है, नीचे वाले में दिया हुआ है जिन्होंने यहाँ पे लॉस जिन्होंने शो किया है उनका है सारा। States with highest forest area या कवर, एरिया वाइज अगर देखें तो कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट या फॉरेस्ट या ट्री कवर है। मध्य प्रदेश ऐसा राज्य है, largest forest cover in the country, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश है, फिर छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, महाराष्ट्र है। तो ये आपको कम से कम तीन तो याद होने ही चाहिए, पाँच कर सकते हैं तो पाँच कर लीजिए। In terms of forest cover as percentage, अब परसेंटेज वाइज ये आपका एरिया वाइज हो गया कि आपको पता है कि एरिया वाइज और परसेंटेज वाइज दोनों अलग अलग होता है कि मतलब जितना एरिया है उस अनुपात में कितना forest cover है या जितना एरिया है उस प्रतिशत में कितना forest cover है। तो अगर एरिया वाइज आपसे पूछा जाता है तो ये ऊपर वाला आपके लिए इंपॉर्टेंट। अगर पूछा जाए कि percentage wise of geography total geographical area, तो मिजोरम है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है, मेघालय है, मणिपुर है, नागालैंड है। तो ये सारी आपको याद एकदम टिप ऑफ द टंग होना चाहिए, रटा होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। The term forest area denotes the legal status of the land as per the government record, whereas the term forest cover indicates presence of tree cover over and land. हाँ देखिए, ये एक डेफिनेशन भी है। ये डेफिनेशन मैंने इसलिए जानबूझ के डाली है कि आपको किसी भी एग्जाम में ये डेफिनेशन भी स्टेटमेंट के रूप में पूछा जा सकता है, वो किसी भी एग्जाम में, क्योंकि forest cover और ट्री कवर एकदम सरफेस की चीज़ है, आपको डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए। तो अगर legal status of a land अगर किसी गवर्नमेंट रिकॉर्ड में दी हुई है तो फॉरेस्ट एरिया आती है गवर्नमेंट रिकॉर्ड में। The forest cover indicate presence of tree over a land, वही एक हेक्टेयर वाला है कि मतलब फॉर जो ट्री कवर होता है वो उसके लिए गवर्नमेंट रिकॉर्ड में होने की ज़रूरत नहीं है बहुत ज़्यादा, पर इसमें जो है एक हेक्टेयर से कम जगह हो, एक घनत्व हो, पेड़ हो, तो वो ट्री कवर में आ जाता है। तो ये डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए। अब ये तो ऊपर तो फॉरेस्ट की बात हो गई, फॉरेस्ट से रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपको दे दिए गए हैं, सारे इंपॉर्टेंट हैं, आप उसमें से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। अब बात कर लेते हैं मैनग्रोव्स की। Mangroves has shown an increase of 17 square kilometer. India's total mangrove cover is 4,992 square kilometer. Forest prone to fires. अब ये फॉरेस्ट फायर से रिलेटेड है, 35% फॉरेस्ट फायर है। अगर आप इंटरेस्टेड हो पढ़ लीजिए, पर इस, ये मैंने सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए डाल दिया है। इसमें से forest in all states will have highly vulnerable climate, hot Ladakh, ये, ये आप अंडरस्टैंडिंग के लिए पढ़ लीजिए, बट इसमें से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद कुछ नहीं करना है, बट एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने इतना डाल दिया है, तो आप इसको पढ़ लीजिए बाद में। Decline in natural forest, decline in moderately dense forest और natural forest, the decline in conjunct, अच्छा ये इसमें forest cover कितना कम हुआ है, कंसर्न जितना भी है। यहाँ पे जब मैनग्रोव्स हम लोग डिस्कस कर रहे हैं तो मैनग्रोव्स में मैंने एरिया आपको बता दिया है, बस इसमें एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर, ये अगर आप नोट डाउन प्लीज़ कर लीजिए, इसमें मेंशन नीचे मैंने किया हुआ है। इसमें अगर मैनग्रोव्स में हायरार्की आपसे पूछ सकता है कि सबसे ज़्यादा मैनग्रोव्स किस स्टेट्स में हैं, तो सबसे ज़्यादा आपको वेस्ट बंगाल ही है, आपको पता है सबसे ज़्यादा मैनग्रोव्स हैं। और कौन-कौन से स्टेट्स हैं, मैन, फिर आपका ये गुजरात है, फिर आपका आंध्रा है। तो ये सारे स्टेट्स हैं जहाँ मैनग्रोव्स पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा मैनग्रोव्स आपके वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं। अगर आप ये हो सकता है आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में मिले तो आप इसको याद रखिए वेस्ट बंगाल ही आपने सुना होगा सुंदरबन जो एरिया है वहाँ का, वहाँ मैनग्रोव्स खूब पाए जाते हैं। मैनग्रोव्स का काम भी आ, क्या होता है आपको पता ही है कि जो सी जो वहाँ पे ओशन है उसके किनारे बे ऑफ बंगाल है, वहाँ पे जो उसकी लहरें आती हैं वहाँ के जंगल को, वहाँ के एरिया को बहुत प्रोटेक्ट करता है। सॉल्ट वाटर में ये सर्वाइव करते हैं मैनग्रोव्स, तो ये उसके लिए बहुत अच्छा है। और वहाँ पे जो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है वहाँ पे पाए जाते हैं ये, तो सबसे ज़्यादा अगर पाए जाते हैं तो सुंदरबन डेल्टा में पाए जाते हैं, वो है वेस्ट बंगाल में। अब हम लोग बात कर लेते हैं फॉरेस्ट और मैनग्रोव्स तो हो गया, यहाँ पे यहाँ कंसर्न्स हैं, ये आप लोग पढ़ लीजिए, मैं आपको बोल चुका हूँ। अब यहाँ पे ऊपर जो कुछ रीजन्स हैं, ये रीज़न मैंने इसमें ऐड कर दिया, हालांकि ये आपके एग्ज़ाम में काम आएगा। ऊपर मैंने सबसे पहले जो बात हम लोगों ने की थी कि इस जो इन दो सालों में कौन से स्टेट्स हैं जिन्होंने इम्प्रूव किया है और forest कवर में या ट्री कवर में, और कुछ स्टेट्स हैं जिन्होंने डिक्लाइन किया है। तो यहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, आपने देखा होगा, तो ऊपर आप जब देखेंगे तो उसमें नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं। अब यहाँ पे कुछ रीजंस दिए हुए हैं, ये आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में भी एज इट इज़ मिल जाएगा। तो मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब आपको फॉरेस्ट से रिलेटेड ही कुछ है, ये आपको हो सकता है ज्योग्राफी वाला जो पोर्शन है या एनवायरनमेंट वाला है, तो ये एज इट इज़ पूछा भी गया है, ये UPSC में कई बार पूछा गया है, यूपी में भी पूछा गया है, बिहार का भी क्वेश्चन है, इसीलिए Forest Survey report से मैंने जो इंपॉर्टेंट था इसमें से डाल दिया है। तो इसमें the decline in north eastern states have been attributed to special of nature calamities, मतलब कि जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उसके कारण है, लैंडस्लाइड्स एंड हैवी रेन, मतलब जो भूस्खलन होता है या वर्षा ज़्यादा हो जाती है उसके कारण वहाँ पे दिक्कत है, मतलब Forest कवर में वहाँ पे डिक्लाइन शो हुआ है। कुछ मानव जनित भी कुछ दिक्कतें हैं, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ भी हैं, जैसे शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। कुछ लोगों को अगर पता ना हो तो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर या वो वो होता है कि जैसे कोई एरिया होता है वो वहाँ जंगल है तो उसमें आग लगा दी जाती है, फिर उसको एग्रीकल्चर करने के लिए खाली कर लिया जाता है, फिर उस जो आग से वहाँ पे उस पेड़ पौधों की वो एरिया में क्या होता है, एक ऑर्गेनिक खाद बनी रहती है और कुछ समय के लिए वहाँ पे खेती करने के लिए उपजाऊ ज़मीन रहती है। जब तक उपजाऊ ज़मीन रहेगी तब तक वो उसमें खेती करते हैं, जब लगता है कि उसका जो उपजाऊ वाला जो उसका पार्ट है वो कम हो गया है तो वो एरिया छोड़ देंगे, फिर वो कोई नई जगह तलाशते हैं, फिर जंगल जलाएंगे, फिर उसमें खेती करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा कारण है कि वहाँ पे जो जंगल हैं कम हो रहे हैं दिन पे दिन। अब वहाँ पे प्रेशर ऑफ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़, अब जैसे पुल बनने हैं, ब्रिज बनने हैं, स्कूल्स बनने हैं, हॉस्पिटल्स बनने हैं, तो भाई जगह कहाँ से आएगी? जगह ऐसे ही आएगी, जो फॉरेस्ट एरिया है उसको जगह काट के जगह बनाएंगे, फिर ये सारे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ ऐसे आएगी। तो बेसिकली ये आपको क्वेश्चन फॉर्मेट में मिल जाएगा, ऐसा नहीं कि ऐसे ही दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें जो भी चीज़ दे रखी है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग प्लीज़ इसको कर लीजिए, वीडियो एक बार दो बार देख लीजिए, आप pdf Telegram channel से जुड़ के वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। और कोई अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आपको लगता है किसी और भी चीज़ पे वीडियो बनाना चाहिए, आपको लगता है ज़रूरी है, तो मैं ज़रूर बताऊंगा। और अगला वीडियो मैं सेंसस पे लेके आ रहा हूँ कि सेंसस 2021।
इस पर क्या है। तो बेसिकली शायद एक आध दिन में वो अपलोड कर दूंगा, पर आप लोग telegram channel ज़रूर जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत सी चीज़ें मतलब एज इट इज़ वीडियो नहीं बनाना हो पाता है, क्योंकि टाइम का शॉर्टेज रहती है, तो टेलीग्राम पे डायरेक्ट शेयर हो जाता है तो वहाँ पढ़ने के लिए ईजी रहती है। अब वीडियो के लिए फिर बहुत सारी एडिटिंग, फिर बहुत सारा pdf, फिर बहुत सारी चीज़ें करनी होती हैं, तो प्लीज़ वहाँ से हो जाइए। वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि मैक्सिमम चीज़ें वीडियो मतलब ज़रूरी चीज़ें वीडियो में कवर हो जाएं, बट फिर भी आप टेलीग्राम से पढ़िए, वहाँ से आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो ठीक है दोस्तों, इसीलिए जुड़े रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आपको बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। Thank you so much.